चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद में उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जनवरी का महीना चल रहा है, चिल्ला जाड़ा पड़ रहा है, इसे चिल्ला जाड़ा कहते हैं। इसमें अक्सर हमने देखा है, आप लोगों ने भी देखा होगा, अक्सर लोग जो है बुखार, जैसे ज्वर कहते हैं, अक्सर परेशान होते हैं। बहुत सर्दी से आने वाला बुखार से लोग अक्सर परेशान, सर्दी एवं सर्दी से आने वाला बुखार, ज्वर या ज्वर से बहुत ही अधिक परेशान रहते हैं। इसमें क्या है कि विभिन्न प्रकार की एंटीबायोटिक दवाइयाँ लेते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, एक तो खर्चा ज़्यादा आता है, दूसरी बात कि इन दवाइयों के साइड इफेक्ट बहुत ही भयंकर होते हैं। तो अगर सर्दी से आने वाला ये बुखार है तो आप जो है कहीं नहीं जाइए, आप आप घर में आपके जो है आपकी किचन में सारा सामान मौजूद है। हम आपको जैसे कि बताते रहते हैं, हमें आपको एक ऐसा सरल देसी नुस्खा बताने जा रहा हूँ जो घर घर में आप हर लोग, कहीं आपको मार्केट में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको घर में ही सारा सामान मौजूद है और वो भी केवल एक दो रुपए में, ज़्यादा खर्चा नहीं होगा। अब इसमें जो है आप दो तीन दिन तक आप करेंगे, आपका निश्चित रूप से बुखार, जो सर्दी से आने वाला बुखार है या ज्वर है, वो बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा। करके देखिए। इसके लिए हम क्या करते हैं, मैं आपको सामग्री बता रहा हूं। ये देखिए, एक गिलास ये गर्म दूध है। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें ये हल्दी है, हल्दी का पाउडर है। हम इसमें से लगभग एक हल्की चम्मच, छोटी चम्मच ये हम इस दूध में डाल देते हैं और हम इसको इस तरीकार से मिला देते हैं। ये हल्दी का हमने जो पाउडर है वो मिला दिया, अच्छी तरह से मिला रहा हूँ, अभी घुल जाएगी पूरी तरह से। ये देखिए, मिला दिया है। अब इसमें हम ये देखिए काली मिर्च है, आपको दिखाई पड़ रही है, ये काली मिर्च है। इसमें हम आठ दस काली मिर्च लेते हैं। आठ दस काली मिर्च, इसको हम जो है इसका आठ दस काली मिर्च लेकर के हम इसका पाउडर बना लेते हैं। ये देखिए, इसका पाउडर हमने बना लिया है। ये काली आठ दस काली मिर्च का पाउडर है। तो हम इस आठ दस काली मिर्च के पाउडर को भी इसी दूध में मिला देते हैं। ये देखिए, हमने मिला दिया है और अच्छी तरह से हमने मिला दिया है।
अब इसको हम क्या करते हैं, सुबह शाम सुबह शाम खाना खाने के बाद आप इस दूध को पी लें। अगर बच्चे हैं तो आधा ग्लास और आप युवा हैं, बुज़ुर्ग हैं तो आप एक गिलास आप गुनगुने दूध को आप पिए। खाना खाने के बाद सुबह और शाम को खाना खाने के बाद सोते समय आप पी लें। आप देखेंगे निश्चित रूप से आपका दो तीन दिन में बुखार बिल्कुल सही हो जाएगा। जो सर्दी से आने वाला बुखार है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। आपको कोई भी दवाई नहीं लेनी पड़ेगी, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। करके देखिए, मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ दोस्तों, इससे आपका, इसके साथ साथ में आपका जो जुकाम है, आपका कफ है, बलगम है, ये भी साथ साथ में जो है सरप्लस में ठीक हो जाएगा। बहुत अच्छा नुस्खा है, अचूक नुस्खा है, सौ परसेंट बिल्कुल सही है, जो कि एकदम जो है रामबाण की तरह काम करता है। आप करके देखें, निश्चित रूप से आपको फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, अगर ये हमारा नुस्खा, अचूक नुस्खा आपको पसंद आया हो तो आप चैनल में अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। और अब मैं पुनः अगली वीडियो में मिलूँगा, तब तक के लिए नमस्कार।